प्रभात RDJPSVIRTUALCLASS में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा छठी की हिंदी व्याकरण पुस्तक का नाम है अपना व्याकरण का पाठ पहला भाषा और व्याकरण के प्रश्न उत्तर को समझेंगे। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। पाठ पहला, भाषा और व्याकरण। पहला प्रश्न है, भाषा क्या है, हमें इसकी आवश्यकता क्यों है? चलिए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन के भावों को प्रकट करते हैं और दूसरों के मन के भावों को जानते समझते हैं। अब दूसरा प्रश्न, भाषा के मौखिक और लिखित रूप में अंतर बताइए। भाषा के स्पष्टतः दो रूप होते हैं। भाषा के दो रूप हैं, पहला है मौखिक भाषा और दूसरा है लिखित भाषा। सबसे पहले मौखिक भाषा के बारे में जान लेते हैं। भाषा का वह रूप जिसमें बोलकर मन के भावों को प्रकट किया जाता है तथा सुनकर समझा जाता है। अध्यापिका द्वारा निर्देश देना तथा छात्रों द्वारा सुनकर समझना मौखिक भाषा का ही रूप है। चलते हैं भाषा के दूसरे रूप की ओर, लिखित भाषा। यह भाषा का वह रूप है जिसमें लिखकर मन के भावों को प्रकट किया जाता है तथा पढ़कर समझा जाता है। इसे हम लिखित भाषा कहते हैं। चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर, व्याकरण का क्या कार्य है? व्याकरण वह माध्यम है जिसकी सहायता से हम भाषा को शुद्ध रूप में पढ़ना, लिखना व बोलना सीखते हैं। तो आपने जाना कि व्याकरण का क्या कार्य होता है। व्याकरण वह माध्यम है जिसकी सहायता से हम भाषा को शुद्ध रूप से पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं और बोल सकते हैं और ये सब चीज़ें सीखते हैं। अब चलते हैं चौथे प्रश्न की ओर, लिपि किसे कहते हैं? ये प्रश्न आप कॉपी में लिख लीजिएगा बच्चों। किसी भाषा को लिखने का ढंग लिपि कहलाता है। जैसे कि अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में हम क्या लिखते हैं, हमारी लिपि कौन सी है, देवनागरी, है ना। और अगर इंग्लिश की बात करें तो हमारी लिपि है रोमन। तो किसी भाषा को लिखने का ढंग लिपि कहलाता है। इसके साथ ही जैसे हिंदी, संस्कृत व मराठी की लिपि देवनागरी है, पंजाबी की लिपि गुरुमुखी गुरुमुखी है, उर्दू की लिपि फारसी है। भारत एक विशाल देश है, इसके भिन्न भिन्न भागों में अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं। तो देखते हैं कौन कौन सी भाषाएँ बोली जाती हैं। भाषा और राज्य, ठीक है, जैसा कि मैंने पीछे बताया, आप ये प्रश्न भी लिखेंगे।
कि किन किन राज्यों में कौन कौन सी भाषाएँ बोली जाती हैं। तो पहला हिंदी हिंदी हम देख लेते हैं कहाँ कहाँ बोली जाती है हिंदी भाषा। हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। दूसरा है पंजाबी। पंजाबी कहाँ बोली जाती है? पंजाब में। बंगला पश्चिम बंगाल, तेलुगु आंध्र प्रदेश, गुजराती गुजरात में। तमिल तमिलनाडु में, मराठी महाराष्ट्र में, कन्नड़ कर्नाटक में, मलयालम केरल में, उड़िया उड़ीसा में, कोंकणी गोवा गोवा में, कश्मीरी कश्मीर में। तो आशा करती हूँ ये पार्ट आपको समझ आया होगा और ये जितने भी प्रश्न हैं बच्चों अपनी कॉपी में उतार लेना। धन्यवाद।